एलो दोस्तों स्वागत है आपका एस्प्रेंट्स में एंड देखिए नया न्यूज आ रहा है सुप्रीम कोर्ट आप इंडिया से यहां पे चीफ जेस्टिस आप इंडिया जो रमन्ना है वो रिटायर होने वाले है 26 तारीकों और नया जो होंगे वो हमारे होंगे यू यू ललित जिनका पूरा नाम है उधर्य उमेश ललित मात्र चोहद 24 दिन तक हैंका कारेकार हो रोगा और यह नमवंबर में रिटायर हो जाएंगे ओके तो यह जो कारेकार होता हैं का मात्र 65 साल होता है इसमें सीजे आई जो रमन्ना यहां पर आपको देख रहे होंगे ये रमन्ना है ये हैं यू यू ललित देखे रमन्ना ने भी कहा था कि ये जो 65 साल का रिटार्मेंट का एज है बहुत कम है भारत में इसको कम सकम 70 साल होना चाहिए ओके तो अब थोड़ा सा आगे डिसकस कर लेते हैं बाकी चीजों के बारे में भी अभी उदय उमेत ललित के बारे में देखें तो ये न्याय मूर्ती हैं और अभी फिलाल सुप्रीम कोर्ट में ही जज हैं और देखिए कोलेजियम सिस्टम होता है जो मुख्य CGI होता है उसके जश्ट बाद जो एज के अगला CGI बनाया जाता है तो वर्तमान में रमन्ना है और अपचारिक रूप से उन्होंने कानून मंत्री जो होते हैं भारत के उनको ये सिफारिस भेजी है लिखित में भेजा जाता है ये सिफारिस की आगे की कारेवाई अगले CGI का जो नियुक्ति है उसके लिए 27 अगस्त को इनको रिटायर होना है और ये 48 में चीफ जस्टिस थे ठीक है जो रमन्ना है वो 48 में थे जबकि आगे आने वाले जो है यू यू ललित ये होंगे हमारे 49 में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया 75 साल इनकी उमर पूरी हो जाएगी 8 नवंबर को तो उसके बाद ये भी रिटायर हो जाएंगे ध्यान रखियेगा जो रमन्ना थे उन्होंने अस्थान लिया था S.A. बोबडे खा उके उसके पहले बोबडे जो थे हैं वो थे हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया अभी अगर यू यू ललित का देखें हम इनका कारेकल तो 1885 में इन्होंने बांबे हाइकोर्ट में प्रैक्टिस प्राराम किया था 1986 में दिल्ली आ गए और यहां पर हाइकोर्ट में प्रैक्टिस करना इन्होंने सिरू किया उसके बाद देखिया 2004 में इन्होंने क्या किया सरवोच नया आले में अधिवक्ता के रूप में नामित कर दिया गया इनको उसके बाद करेक्ट 10 साल के बाद यह बन गए नयाय इंडिया आगे देख लिजिए 2017 में इन्होंने एक बहुत बड़ा फैसला दिया था जो था हमारा ट्रिपल तलाग पर ध्यान रखिएगा यह बहुत ही इंपॉर्टेंट कोश्चन है आने वाले एक्जाम में जरूर पूछेगा कहीं न कहीं जहां पे तीन दो के बहुमत से पांच लोगों का यह पीठ था पांच नया अधीसों के पीठ थी तो जहान रखिएगा पांच या उसके उपर जितने अगर नया अधीसों के अगर कोई पीठ बनाय जाती है तो उसको सम्वेधानिक पीठ कहा जाता है इसके अलामा यूयू ललिज जो है वो जब रिटाय होंगे उसके बाद बनेंगे डी वाई चंद्रचूण अगले चीफ जश्टिस ओफ इंडिया और डी वाई चंद्रचूण बहुत ही फेमस होंगे क्योंकि इनके पिता जो थे वाई वी चंद्रचूण ये भी चीफ जश्टिस ओफ इंडिया रह चुके हैं 1978 से लेके 1980 तक और ये भारत में अभी तक का सबसे लंबा कारेकाल रहा है किसी भी चिफजश्रीस ओफ इंडिया का ओके वाई वी चंद्रचूर जो की 1975 से 1980 तक रहा चुके है 1978 से 1980 तक ये सबसे लंबा कारेकाल आज तक का रहा है तो इनके बारे में भी ध्यान रखिएगा अभी ये 8 नॉमबर के बाद कारेवाई शुरू होगी इनकी तो लेकिन इनके पिता के बारे में ये आप फैक्ट ध्यान रखिएगा उसके अलामा जो important information है ये कि अभी तक का जो सबसे छोटा कारेकाल रहा है वो रहा है कमल नरायार सिंग का जो की CGI थे 1901 में तो ये factual information था थोड़ा सा इसके अलामा आप देख लीजिए CGI की नियुक्ति किस प्रकार से की जाती है तो अनुच्छेद 124 का खंड दो जो है वो बताता है कि Chief Justice of India का नियुक्ति जो होगा वो राष्टपति द्वारा किया जाएगा और अनुच्छेद होगा 124 कंड दो जो निवर्तमान यानि कि जो वर्तमान में Chief Justice of India होता है वही अपने उत्तरा धिकारी के लिए सिफारिस करता है कानून मंत्री को और कानून मंत्री ये सिफारिस करता है राष्टपति को तो राष्टपति क्या करेगा कहेगा एक लिखित स्टेटमेंट जारी किया जाता है राष्टपति के कारयाले से कि नय Chief Justice of India की जो नियुक्ति है उसका कारेक्रम सुरू किया जाए फिर क्या होगा कोलिजियम का गठन किया जाएगा कोलिजियम सुप्रीम कोर्ट में ही गठित होगा याद रखिएगा सुप्रीम कोर्ट में ही गठित होगा इसमें क्या होगा कि Chief Justice of India जो होता है उसके अलामा चार अन्य जो वरिष्ठतम ध्यान रखिएगा वरिष्ठतम एज के अनुसार वरिष्ठतम जो नयाधिस होंगे वो इसमें सामिल होंगे और डिसाइड करेंगे कि अगला नयाधिस कौन बनेगा ठीक है तो इनी चार में से एक को बनना होता है ये कॉलेजियम प्रणाली ध्यान रखिएगा कि इसका सम्विधान में कोई भी उल्लेक नहीं है ये मात्र सुप्रीम कोट के निर्णायों के अधार पे इसको बनाया गया है कॉलेजियम सब्द का तो यहाँ चर्चा है कि किस परकार से नियुकती होगी लेकिन इसकी विश्तरित व्याख्या सम्विधान में देखने को बिल्कुल नहीं मिलती तो इसी कॉलेजियम सिस्टम को बदलने के लिए ध्यान होगा आपको 99 सम्विधान संसोधन भी किया गया था NJAC का गठन किया गया था इन बाद में सुप्रिम कोट ने इसको नल एंड वायड करार दे दिया था इसको खारिज कर दिया था ओके तो यह इंपर्टेंट इंफॉर्मेंसन था CGI से